ओम नमस्यवाई तो भक्तो मेरे पास काफी सारी मेल्स आ रही हैं, काफी सारी कॉल्स आते हैं जिसमें की नई नई शादी होती है और एक साल भी नहीं ठकती एक साल के अंतराल में ही कोई कहीं रह रहा है, कोई कहीं रह रहा है तो जब ऐसा समय आए या फिर ऐसी परिस्तितियां आए तो आपको क्या करना चाहिए मान लीजे अगर आपके व्यवाहिक जीवन में कोई भी मनमुटाब है किसी भी तरह की समस्या है तो आपको त्रिकाल संध्या इस मंत्र का जाब करना है इस मंत्र का जाब करने से चाहे वो इस्तरी हो या पुरुष अगर आप त्रिकाल संध्या इस मंत्र का जाब करते हैं तो चाहे कितनी बड़ी समस्या क्यों न हो वो देखते ही देखते दूर हो जाएगी त्रिकाल संध्या का अर्थ होता है कि जब तीन समय आप इसका जाब करें एक सुबह के समय एक दो पहर और एक शाम को इसे तरिकाल संद्या कहते हैं अगर नियमित समय पर आप ये करते हैं तो यकीन मानिए बड़े से बड़े मुसीबत भी कुछ नहीं इसके सामने पारिवारिक समस्याओं के लिए ये मंतर बना हुआ है अगर आपके जीवन में कोई भी समस्या आ रही हो कोई रूट कर चला गया हो या फिर आपसे बात ना कर रहा हो या फिर उखड़ा उखड़ा रहना ये सब ये सारी चीजे पारिवारिक समस्याओं में आती है ये अगर और भी आपकी कोई बड़ी समस्या है वो भी इससे ठीक हो जाएगी सबसे पहली बात होते है कि विश्वास आपका विश्वास अडिग होना चाहिए अगर विश्वास है तो पत्थर में भी जान है अगर विश्वास नहीं है तो ये सारी चीज़े कुछ काम नहीं करेंगी अगर आप मेरे पास सवाल लेकर आते हो कि क्या ये चीज़े काम करेंगी तो यकीन मानिए आपके लिए ये सारी चीज़े काम नहीं करेंगी इन सब को चलाने के लिए एक इंधन होता है जिसको विश्वास कहते हैं उसको आप भर कर रखें, स्टोर करके रखें अपने अंदर और किसी को ना बताईए जब आप ये कोई भी अनुष्ठान करें या फिर कोई भी क्रिया करें तो किसी को इन चीजों के बारे में बताना नहीं होता क्योंकि एक साइंटिस्ट जब तक पागल होता है जब तक कि वो कोई अविश्कार न कर ले इसलिए अगर आप किसी को बताते हैं तो वो आपको डी मोटिवेट कर देगा तो अपना जो भी करमकांड आप करें उसको तब तक छुपा के रखेगा जब तक कि वो फल इतना हो जाए जैसे कि पपीते के फल को जब तक वो पकना जाए तब तक छुपा के रखते हैं क्योंकि नजर लगना एक आम बात है इन चीजों में अगर आप किसी को बताते हैं और वो किसी और को बताते हैं तो ये चीज़े जो है विफल हो जाती है इसको तब तक मत बताएगा जब तक कि आपका काम नहों जाए एक बार ये मंतर अपने किसी डायरी में लिख लीजिए और साथ दिन तक आपको तरिकाल संधिया इसका जाब करना है और जो भी रिजल्ट आए वो मुझे बता दीजेगा और यखीन मानिए जो भी समस्या है वो देखते ही देखते दूर हो जाएगी मैंने लाखों के घर इस मंतर से बचाएगी आप भी इसका लाब उठाएगे किसी भी तरह की जानकारिया परेशानी हो तो मुझे यहाँ पर आप मेल कर सकते हैं या फिर कॉल कर सकते हैं धर्नेवाद जर्नेवाद जर्नेवाद